हेलो एवरीवन, आप सभी का welcome है मेरे channel creative studio F X में। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी लेक्चर आ चुका है, ये देखिए। और अगर आपने अभी तक मेरा अबाउट अस वाला वीडियो नहीं देखा है तो ये ज़रूर देख लेना, इससे आपको पता चलेगा बीस सॉफ्टवेयर जो सिखाने वाला हूँ उसमें आपका क्या क्या बेनिफिट है और वो सॉफ्टवेयर का क्या यूज होता है। और इतना ज़्यादा लेक्चर हो जाने की वजह से आपको अगर लेक्चर ढूंढने में प्रॉब्लम हो रहा है तो आप यहाँ प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, इससे आपको लेक्चर ढूंढना नहीं पड़ेगा। और यहाँ पे आपको सीखने के लिए टोटल बीस सॉफ्टवेयर मिल रहा है। तो चलिए शुरू करते हैं। ये cinema 4D का लेक्चर नंबर सैंतालीस है, जो हम छियालीस में लास्ट में देखे थे, यहाँ तक हो गया था हमारा। हम इसके बैक का आज बनाने वाले हैं। बैग बनाएंगे, कैप बनाएंगे और उसका जो लिक्विड निकलेगा वो निकालेंगे। तो चलिए हम इसके बैग के ऊपर पहले काम कर लेते हैं, क्योंकि ऐसा तो cream का बॉक्स जो रहता है tube, वो ऐसा रहता नहीं है, वो चिपटा रहता है। तो हम इसको, ये देखिए ये वाला हमारा है, तो हम इसको पकड़े और स्केल पे गए और यहाँ से ऑब्जेक्ट कर लेंगे, तब जाके ये हमारा काम करेगा, नहीं तो नहीं काम करेगा। तो ये देखिए मैंने इसको एकदम ही चिपटा कर दिया, ठीक है। अगर फिर भी आप लोग को लग रहा है कि ये tube मेरा कुछ ज़्यादा ही लंबा हो रहा है तो मैं यहाँ से इसको छोटा भी कर सकता हूँ, ये देखिए, ठीक है। जितना भी आपको रखना है आप ऐसा रख सकते हैं। तो ये हमारा हो, हो गया पीछे का काम। अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर से निकालेंगे लिक्विड। लिक्विड निकालने के लिए हम यहाँ पे जाएंगे टॉप व्यू से, टॉप में से हम निकालेंगे लिक्विड। उसके लिए हम ले लेते हैं यहाँ से पेन। जैसा आप चाहते हैं कि आपका लिक्विड उस तरीके से जाए, आपको वैसे ही रखना पड़ेगा। उसके बाद स्केप मार देता हूँ मैं। तो यहाँ पे आता हूँ, ये देखिए इस तरीके से जा रहा है वो। उसके बाद इसमें एक आएगा सर्कल। सर्कल का जो हम ये इसका दिए थे अमाउंट कुछ थर्टी के आसपास दिए थे, तो हम इसको भी थर्टी ही दे देंगे। और उसके बाद मैं इसको थोड़ा सा यहाँ पे ले लेता हूँ इसके पास में, ठीक है। अब यहाँ से मैं लूँगा स्वीप और ये दोनों को पकड़ के स्वीप के अंदर डाल दूँगा। जब स्वीप के अंदर डालूंगा तो ये इस तरीके से हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा सा देखिए अजीब सा फोल्ड हो रहा है, तो वो टाइम पे जब हम बनाएंगे इसका स्प्लाइन जो बनाए अभी मैंने, पहले तो इसको बंद करता हूँ। ये स्प्लाइन का देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम खुद से वो आ रहा है, तो वो प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम वहीं से कर लेते हैं। ये हमारा ये वाला पॉइंट, और इसको थोड़ा सा रोटेट वगैरह भी कर सकते हैं यहाँ से। ज़्यादातर ध्यान रखिएगा कि ये बनाने के टाइम ही इसको सही कर लेना, क्योंकि ये थोड़ा सा प्रॉब्लम करता है अगर ऐसा कुछ होता है तो। ठीक है, तो ये देखिए मैंने इसको सही कर लिया। अब ये इसको बंद कर लेता हूँ, इस तरीके से ये हो जाएगा। जब ये ऐसा हो गया, अभी तो देखिए कि मतलब वो बहुत जाड़ा ही हो रहा है, तो हम इसको पतला करेंगे। इसका रेडियस पकड़ के सर्कल का इस तरीके से पतला कर लेता हूँ मैं। पतला करने के बाद ये स्वीप को पकड़ के मैं अंदर ले लेता हूँ। ठीक है, और अगर बराबर फिट नहीं हो दिख रहा है कि नहीं हो रहा है वो, तो हम यहाँ से इसको रोटेट भी कर सकते हैं कि वो थोड़ा सा उसके अंदर दिखे, क्योंकि जब भी इसको लेना तो एक यहाँ तक सीधा ले लेना तो बराबर दिखेगा। फिर भी देखिए कि वो सही हो गया है, ये इस तरीके से। ठीक है, अगर फिर भी हमें इसको और सही करना है तो हम क्या करेंगे कि ये स्वीप को हम लेंगे बाहर इस तरीके से, और ये स्प्लाइन है, स्प्लाइन का जो ये एज है, एज को हम पकड़ के कुछ इस तरीके से सीधा कर लेंगे। ठीक है, चालू कर देता हूँ। तो ये देखिए थोड़ा सा वो सही हो गया, बस थोड़ा सा इसको अंदर लेना पड़ेगा हमें। Good, something like this. Okay, तो ये हो गया। यहाँ पे थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रहा है तो हमें इतना लंबा रखने की ज़रूरत ही नहीं है, हम इसको जाके यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं कि हमें एरिया ही चाहिए ही नहीं। ठीक है, इतना काफ़ी है। ठीक है, ये हो गया। अब हमारा क्या बचा है कि इसका जो कैप आएगा वो बचा है, तो हम इसका कैप बनाएंगे सिलेंडर से। इसको माइनस जेड और इसको करूँगा मैं थोड़ा सा मॉडल कर लेता हूँ, इसको पतला इस तरीके से कि जितना आपका वो कैप जितना बड़ा है आपको उसको इतना ही बड़ा रखना पड़ेगा।
ठीक है, ये हो गया। और थोड़ा सा ये स्केल करके छोटा भी कर लेता हूँ। ठीक है, जब भी बनाइएगा थोड़ा सा ध्यान रखिएगा जो हमारा कैप वाला एरिया है इसको थोड़ा सा ऐसा छोटा ही रखना, क्योंकि मैंने बहुत ज़्यादा ही बड़ा कर दिया तो उस वजह से थोड़ा सा गंदा दिख रहा है वो। ठीक है, ये जो हिस्सा है इसका ये थोड़ा सा कम रहेगा। तो मैं ये कैप बना लेता हूँ, कैप को यहाँ पे रखता हूँ। इसका सेगमेंट्स तो मैं पहले बढ़ा लेता हूँ क्योंकि काफ़ी सेगमेंट्स इसमें चाहिए रहेगा मुझे। तो इस तरीके से मैंने बढ़ा लिया और इसको वो मैं करूँगा एडिटेबल। एडिटेबल करने के बाद अभी मैं आऊँगा यहाँ पे और इसके ऊपर लगाऊंगा मैं लूप पाथ कट। ये लगेगा यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे मैंने लगा दिया, ये हो गया। अब मैं क्या करूँगा, ये जो एरिया है मैं इसको लाइव सिलेक्शन टूल से सिलेक्ट करूँगा और इसको मारूंगा मैं एक्सक्लूड अंदर के साइड में। ठीक है, ये मार दिया मैं, ये हो गया। ठीक है, ये इसको मैं यहाँ पे रख देता हूँ। अगर आपको बंद करना है इसको तो इस तरीके से आप उसको बंद कर सकते हैं। कहाँ से, यहाँ से बंद करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, तो ये देखिए ये हो गया। लेकिन अगर ये इधर लगा के मैं रखा हूँ तो कैप को हमें हटाना ही पड़ेगा, नहीं तो बहुत ज़्यादा ही गंदा दिखेगा वो। तो हम कैप को रखेंगे उसके जस्ट बाजू में। ये हो गया। अब इसके ऊपर थोड़ा सा हमें सेगमेंट्स ज़्यादा चाहिए, तो ये वाला जो हमारा बीच का एरिया है ये वाला थोड़ा सा मैं सेगमेंट्स बढ़ा देता हूँ ताकि वो स्मूथ दिखे। अब चलो इसमें रेंडर मार के देखते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से वो दिख रहा है। और अगर मैं अब क्या करूँगा, ये वाला है, इसके ऊपर मैं एक मटेरियल अप्लाई करता हूँ वाइट कलर का और रेंडर देखता हूँ। ये देखिए तो हो गया। सेम मटेरियल मैं इसके ऊपर भी अप्लाई कर देता हूँ और ये वाला है। तो चलिए मैं एक न्यू मटेरियल लेता हूँ और कलर में कलर में ये वाला मैंने Photoshop से किया था। अभी इसको थोड़ा सा हमें सही करना पड़ेगा। ये यहाँ पे मैं इसको रख दिया, इसको थोड़ा सा सेट करना पड़ेगा। अब देखते हैं। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से। ये थोड़ा सा टेक्सचर हमें अच्छा कर वहाँ से Photoshop में बना के लेना पड़ता है, तब ये ज़्यादा अच्छे से दिखता है। नहीं तो अगर आप इसको, चलो बंद कर देता हूँ मैं, कि इसके ऊपर मैं अप्लाई करता हूँ कुछ ब्लैक टाइप का, इस टाइप का टेक्सचर, ठीक है। तो उसके बाद मैं देखता हूँ तो ये देखिए इस तरीके से वो दिखेगा। और ये जो है ये वाला, इसके ऊपर भी सेम टेक्सचर आएगा नहीं, ये वाला है जो लाइन है। तो ये देखिए कि हमारा ये जो है बन गया। तो मैंने आपको बता दिया कि ये ये वाला टेक्सचर चाहिए तो आप इसको भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन ये टेक्सचरिंग में आगे मैं बताऊंगा, क्योंकि ये Photoshop में बनाना पड़ता है टेक्सचर, तभी ये परफेक्ट बैठता है, क्योंकि ये परफेक्ट बैठ नहीं रहा है। ये देखिए आपको दिखाता हूँ मैं कि मतलब इसको सही करना पड़ेगा। तो दोस्तों अब सारा ट्रिक तो बता दिया मैंने, तो मुझे लगता है और कुछ बचा नहीं है। तो आशा करता हूँ कि ये पूरा आप लोग को दोनों ट्यूटोरियल पसंद आया होगा। तो मेरे साथ जुड़े रहिए, सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अगले लेक्चर में।